हेलो फ्रेंट्स मैं सरिता डावरा आज मैं आपके लिए एक यह दो कलर का डिजाइन लेके आई हूँ यह दिखिए यह कुछ इस तरह से दिखता है यह आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डालिए कार्डिगन पे डालिए बच्चों के स्वेटर पे डालिए जेंड स्वेटर पे डालिए कैप पे बहुत सुन्दर लगेगा अब मैं इसको बना के भी दिखाती हूँ यह देखिए यह इसकी रोंग साइड है और यह इसकी राइट साइड अब मैं इसको बना के दिखाती हूँ यह देखिए मैंने फंदे डाल ली है इसमें जो फंदे डलेंगे 5 के multiple plus 2 5 के multiple का मतलब ये है 5 again 5 again 5 और फिर 2 extra edge वाले फन दे और अब ये जो border बनाएंगे या तो सारी सीथी सिलाईया या उल्टी तो अगर आप सीथी सारी सिलाईया डालते हैं तो ये design सीथी side से शुरू होगा अगर सारी उल्टी सिलाईया डालते हैं तो उल्टी side से शुरू होगा मैंने ये सारी सीथी सीथी सिलाईया डाली हुई है तो सीथी तरफ से मैं दूसरा color शुरू कर रही हूँ पहला फंदा हमारा edge वाला फंदा है ये मैं बनाती हूँ आपकी मर्जी है तो आप उतार लेजिए अब ये मैं दूसरा color शुरू कर रही हूँ ये एक multi color thread है मैं एक multi color thread यूज़ कर रही हूँ और इस से हम दो सीथे फंदे बनाएंगे एक और दो फिर तीन फंदे सीथे दूसरे color से एक दो तीन और दो फंदे इस color से ये एक multi color thread था मैंने दूसरा color जो यूज़ किये वो multi color thread है तीन एक दो तीन तो ये जो design है पांच फंदों का है ये देखे एक फंदे को छोड़ के दो और तीन फिर से दो तीन दो तीन दो तीन का ये design है दो तीन तो इस तरह से ये हम पूरी सिलाई बना लेंगे अजन ये अजन अब design के दूसरी से लाई पहला फंदा एज वाला फंदा है यह हम उतार लेंगे या बना मैं बनाती हूं और इस धागे को उस तरफ लेके जाएंगे और यह दो फंदे सीधे उल्टी तरफ से भी पूरी सिलाई सीधी रहेगी और धागा इस तरफ और यह वला धागा उस तरफ लेके जाएंगे हम एक दो तीन यह धागा इस तरफ और इस धागे को उस तरफ लेके एक दो धागा इस तरफ अब वाइट वले धागे को उस तरफ लेके जाएंगे एक दो तीन एक दो तो यह पूरी सिलाई इसी तरह से वाइट के उपर वाइट और जो कलर है उसके उपर कलर दूसरा कलर को बिल्बड़ खुछ लेके लेके लेकिशड़ और भीशड़ से वाइट लेके जाएट और लास्ट हमारा एजवला पंदा अब हमारी डिजाइन की तीसरी सिलाई शुरू हो रही है तीसरी सिलाई में ये सिलाई सेथी रहेगी वाइट कलर से ये पूरी सिलाई हम सिधी बनाएंगे अब हमारी डिजाइन की चोथी सिलाई अब हमारी डिजाइन की चोथी सिलाई चोथी सिलाई भी पूरी सिधी रहेगी ये पूर्एट ये झाल झाल अब हमारी डिजाइन के पांचवी सिलाई पांचवी सिलाई और पहली सिलाई सेम रहेगी इसमें पहला फंदा हम दुबारा से बता देती हो एजवाला फंदा है बनाई या उतारे और उसके बाद दो फंदे इस कलर के और तीन फंदे वाइट सीधे सीधे ही रहेंगे एक दो तीन दो फंदे इस कलर के एक दो तो अब यह डिजाइन पूरा रिपीट होना शुरू हो जाएगा त locate तीन फर्से दो एक दो एक दो तीन एक दो तीन कि और ये तो और ये एज्वाल अफंदा तो ये देखिए ये इस तरह से बनेगा इस तरह से हमारा ये एक ब्यूटिफुल सा देखिए इस तरह से हमारा ये ब्यूटिफुल सा डिजाइन बनके त्यार हो जाएगा अगर आपको मेरा डिजाइन बताने का तरीका पसंद आया डिजाइन पसंद आया तो इसको शेर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू